नमस्कार, मैं उदय शंकर, न्यूज बाइस्कोप में आप सबों का स्वागत है। अभी अभी बड़ी खबर आ रही है कि कांग्रेस ने तीन लोकसभा सीटों पर अपने प्रत्याशियों का नामों का ऐलान कर दिया है। सबसे पहले खूंटी की बात की जाए, खूंटी से kali charanmunda को अधिकृत प्रत्याशी के तौर पर घोषित कर दिया गया है। वहीं hazaribagh से जेपी भाई पटेल, जो कुछ दिनों पहले ही बीजेपी छोड़कर कांग्रेस आए थे, उनके नाम की घोषणा कर दी गई है और lohardaga से sukhdev bhagat के नाम की घोषणा कर दी गई है। इसके अलावा कई और सीटों पर घोषणा की गई है, लेकिन सवाल यह उठता है कि Jharkhand में सिर्फ तीन सीटों पर ही घोषणा क्यों की गई है? क्या गठबंधन को लेकर कोई सवाल है? और अगर इन तीनों सीटों की बात की जाए तो सबसे पहले खूंटी की बात कर लेते हैं। खूंटी में kali charanmunda एक मजबूत प्रत्याशी के तौर पर उभर कर आए थे और सिर्फ 1445 वोटों से चुनाव हार गए थे, जिसके बाद इन्होंने गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए मुकदमा भी दायर किया था, जिसकी सुनवाई अभी तक चल रही है और arjun munda उसमें जीत गए थे 1445 वोटों से। बड़ा ही रोमांचक संघर्ष देखने को मिला था और बीजेपी ने हालांकि इस बार लगभग दो हफ्ते पहले ही arjun munda के नाम का ऐलान कर दिया था, लेकिन कांग्रेस अभी तक खूंटी से अपने प्रत्याशी के नाम की घोषणा नहीं कर पाई थी और इसका खामियाजा kali charanmunda को उठाना पड़ रहा था। हम हर दिन यही बात कह रहे थे कि आखिर kali charanmunda जो इतने मामूली अंतर से चुनाव हारे हैं, उन्हें अभी तक अधिकृत प्रत्याशी के तौर पर उनके, उनके नाम की घोषणा क्यों नहीं हो रही, क्योंकि वो अभी तक घर बैठे इंतजार कर रहे थे कि क्या कांग्रेस किसी और चेहरे पर दांव खेलेगी, क्या दयामनी बारला होंगी या और कोई उम्मीदवार होगा। ऐसे तमाम कयासों पर विराम लगाते हुए कांग्रेस ने अब kali charanmunda के नाम की घोषणा कर दी है। अब देखने वाली बात यह होगी कि वो कितना टक्कर दे पाते हैं और मुकाबले में, क्योंकि पिछली बार arjun munda के बारे में कहा जा रहा था कि वो लोकसभा पहली बार लड़ रहे थे, लेकिन इस बार वो पांच साल केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं और ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि उनके कामकाज का असर खूंटी में कितना दिखाई देगा। इसी तरह से अगर hazaribagh की बात की जाए तो hazaribagh में अब मनीष जायसवाल दावेदार हैं बीजेपी की तरफ से और वो विधायक रहे हैं, एक माना जाता है कि उनका अच्छा खासा जनाधार रहा है। जेपी भाई पटेल मांडू से बीजेपी के टिकट पर जीते थे, इससे पहले वो जेएमएम में हुआ करते थे, जेएमएम छोड़कर वो बीजेपी आए थे, लेकिन बीजेपी में भी उनका मन नहीं लगा और पांच साल लगभग पूरा होते होते वो बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में चले गए हैं और कांग्रेस ने उन्हें लोकसभा उम्मीदवार बना दिया है। जेपी भाई पटेल को कहीं ना कहीं उम्मीद थी कि बीजेपी उन्हें भी उम्मीदवार बनाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिसके बाद वो निराश होकर कांग्रेस में गए और कांग्रेस ने उन्हें अब उनके नाम की घोषणा कर दी है। तो चुनावी मैदान में वो होंगे। आ, कहा यह जा रहा है कि ओबीसी समुदाय से आते हैं, महतो समुदाय से आते हैं, जिसकी आबादी hazaribagh loksabha क्षेत्र में अच्छी खासी है, उसी भरोसे कांग्रेस है और कांग्रेस अब चाहती है कि वो एक मजबूत उम्मीदवार के तौर पर मुकाबला दें। वहीं अगर lohardaga की बात की जाए तो lohardaga में sukhdev bhagat पिछली बार दस हजार, लगभग दस हजार कुछ सौ वोटों के मामूली अंतर से हार गए थे और ये सवाल अपने आप में बड़ा सामने आ गया था कि आखिर lohardaga में इतने टफ फाइट के बावजूद sukhdev bhagat थोड़े से के लिए हार गए थे और उनके हार के पीछे ये कहा जा रहा था कि, अ, कहीं ना कहीं सुदर्शन भगत अच्छी फाइट दे रहे थे, लेकिन इस बार चर्चा इस बात को लेकर हो रही है कि sukhdev bhagat अगर लड़ते हैं तो जेएमएम के जो प्रत्याशी हैं चमरा लिंडा, वो मुकाबले में होंगे या नहीं, क्योंकि चमरा लिंडा हर बार कांग्रेस या जेएमएम कांग्रेस प्रत्याशी का खेल बिगाड़ देते हैं। तो अब sukhdev bhagat के लिए सबसे चुनौती वाली बात यह होगी कि चमरा लिंडा मैदान में होते हैं या नहीं। और sukhdev bhagat के बारे में कहा जाता है कि इससे पहले वो वहां से लोक lohardaga विधानसभा से वो चुनाव जीत चुके हैं और अब lohardaga से रामेश्वर उरांव हैं जो वित्त मंत्री भी रह चु-, वर्तमान में वित्त मंत्री हैं। अब sukhdev bhagat को कितने मजबूत प्रत्याशी के तौर पर अब वो कितना कहां तक फाइट दे पाते हैं, क्योंकि इस बार सुदर्शन भगत की जगह समीर उरांव प्रत्याशी हैं बीजेपी से। लेकिन इसके बावजूद सवाल ये उठता है कि पहले फेज में यहाँ 4 सीटों पर चुनाव होना है, जिसमें चाईबासा, खूंटी, lohardaga और एक पलामू का नाम शामिल है। लेकिन पलामू और चाईबासा को लेकर कांग्रेस ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। क्या इससे सवाल ये उठता है कि क्या पलामू पर जेएमएम दावेदार है या आरजेडी दावेदार है, या फिर यही सवाल चाईबासा में भी उठ रहा है कि क्या चाईबासा सीट कांग्रेस इस बार नहीं लड़ेगी, क्या वो सीट जेएमएम को दी जाएगी, क्या सुखराम उरांव वहां से चुनाव लड़ेंगे या फिर सुखराम उरांव की जगह क्या इस बार जो दीपक बिरुआ हैं वो चुनाव लड़ेंगे। यानी कहा जा सकता है कि जेएमएम और कांग्रेस के बीच अभी भी लगता है गठबंधन को लेकर अभी तक फॉर्मूला तय नहीं हुआ है। शायद यही वजह है कि कांग्रेस ने अभी सिर्फ 3 सीटों पर नामों की घोषणा की है और पहले फेज की 2 सीटों के नामों की घोषणा की गई है और 2 सीटों को छोड़ दिया गया है। देखने वाली बात यह होगी कि कांग्रेस कब तक प्रत्याशियों के नामों की घोषणा करती है। फिलहाल हमारे साथ इतना ही, हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए News 22Scope। नमस्कार।